सिरी गड़ी सिका सुमरन करके धरों सारदा मा का ध्यान कंठ बिरा जो बीड़ा बाद नी भूले अक्चार देओ बताई केसे गोना हुआ बेला का सुनो सभी जन ध्यान लगाए जैसे लंका मेरा वडवाए मुहबे वाए चन्देला रा रावड की सोने की लंका चन्देला पारस की खान वहाँ पर खाई बनी सिंदु की यहाँ पर सागर को परमान उनके गुम्हे करण से योधा उनके उदे से बलवान उनके योधा इंद्र जीत हैं उनके धरे धावल मलखान उनके योधा इंद्र जीत हैं दिली के रा जा प्रत्वी है सज भेदी जिन की पहचान पुत्री बेला है प्रत्वी की जो है राज मेल की सान जब योधन आया बेला का सखिया रही है याद दिलाएं बेला अब माता से बोलो देवे तुम्हारा ब्याहिर चाएं जब यह बात सुनी माता ने फिर कुछ देर लगाई ना आये हाल सुनाया प्रत्वी राज को बेला का दियो ब्याहि कराएं जब यह बात सुनी प्रत्वी ने सब से करी तुरंति सलाएं सभी मंतरी राजी हो गए जो भी हो राजा की चाएं जो भी हो राजा की चाएं बोरन बुलबाया मुनसी को तब फिर देर लगाई ना चित्थी लिखवाई मुनसी से जिसका हाल सुनो चित्लाएं पहला युद्ध होई द्वारे पर इसके बाद भावर में जाएं हो भी भावर बाद कलेबा बस दूरा ही अंदर जाएं मूल कटेगी वह दूले की हिम्मत हो तो बचकरिया है कोई दिखला बे मर्दूनी अन्य सवाई पर मारा जहां इतना लिखकर उर्मसी ने प्रत्विराज को दिया दिखां चित्थी पढ़कर तप्रत्वी ने अपनी दै है मोहर लगा चित्थी पढ़कर तप्रत्वी ने अपने पुत्री संगे प्रत्वी ने साथी चार दिये भी जेवाई एक पंड दोर असी हाथी साथ पाल की साथ में जाएं एक हजार घोडों की संग में तीन लाखटी का ले जाएं ताहर बेटा प्रत्विराज का कई राजों के पासम जाएं चार मास तक बर ढूडा है टी का कोई लिया है नाएं जो संदे से पढ़े प्रत्वी का मुख से बोल निकलता नाएं घूमत घूमत ओरई में पहुचे जहां पर राजा माहिल आएं है मकार जन्म का माहिल इसमें तरक जराब ही नाएं तब समान दिया माहिल ने उचे आसन दिया बठार बात सुनी है जब ताहर की एक पल देर लगाई नाएं बोला माहिल तब ताहर से मेरी बात सुनो चित लाएं अजे पाल कन्न अजे के राजा जिनके पुत्र रतिवान कहां उनके पुत्र नाम है लाखन उसका तिलक देव करवाएं जाना भूल कर भीना महवें वैकोल नहीं बराबर आए तब यह बात सुनी ताहर ने ताखिल भै कन्नो जिम जाए जाकर रतिवान धिग पहुँचे परती का सुईकारा ना जाकर रतिवान धिग पहुँचे आरे लोट चले कन्नो जिस बाप से रहते में मलके मिले जाएं वहां पर मिलकर भिरताहर ने सारा हाल दिया बतलाएं चार माह से हम आये हैं तीका लिया किसी नहीं नाएं जब अह बात सुनी मलके ने एक पल देर लगाई नाएं नाम परिमाल है राजा का जो है महोबा के सरदार ब्रहानन्द पुत्र हैं जाके पहुँच जाओ राजा दरवार चरहा देओ ब्रह्मा परदी का तुम्हें समस्या होगी नाएं चार माह से भटक रहा था ताहर पहुँच महोबा जाएं जब प्रिस्ताव सुना प्रत्वी का परिमाल ने जाएं कहां सुनाएं तीका ना हो बे ब्रह्मा का ताहर लोट दिल्ली को जाएं जोरे लगाया तम मल खेने तीका ब्रह्मा का हो जाएं रानी मलना नहीं थी राजी कोन पोत्र की जाने लुटाएं कोन अभागन माता होगी जोर्ती का गोले चणाएं एसी वहू नहीं घर आबे अपना पोत्र ही रहना पाया लावू दल कहां पर पहुँचे पूरी बात सुनी है जाएं जब तीका बापस जाने को तब उदल ने कहा सुना तब तीका बापस जाने को हाने तीका बापस नहीं जाएगा उदल बचने दिये करवाएं मलके और उदल ना माने फिर माता ने कहा सुनाएं कर लो निन तुम सब मिलकर जो भी मन को तुमरे भाएं जाया लहा से लेओ अनमती ब्रह्मा पर दे उतलक चणाएं चड़ गया तीका जब ब्रह्मा पर ताहर बहुत खुसी हो जाएं आलहा और उदल मलके ने सारा नगर दिया सजवाएं और संग ताहर को ले करके सारा राज भ्रमाण करवाएं जो सामान रहा तीके का ताहर के संग राज म जाएं सोभा देखे राज की देखो चोणा और नाई चोधियाएं आखे पटी भाट नेंगी की नगर की सोभा देखे बत हाएं यहां की बात यही रेने दो अब आगे की बात सुनाएं पता लगा है जब माहिल को तीका ब्रह्मा पर चल जाएं चुगल खोर तब दिल्ली पहुचाओ माहिल जिसका नाम कहा आएं जाकर बोला है क्रत्वी साओ कैसा का जब किया बत लाँ चल आदिया ब्रह्मा पर तीका तुमरी बराबरी का नाएं नाक के कतेगी चोहानों की जो गार यहरिस्ता हो जाए ना के कटेगी चौहानों की हारी एक उपाई बचा है बाकी जो मैं तुम को देऊं बताए पहले दूला ब्रमानन को मेरे साथ लियो बुलवाई लिख कर पत्री अब तुम भेजो केवाल यही है एक उपाई कहना यही रस्म दिल्ली के दूला मामा के संग्याई जब मैं यहां लाओ माहिल को यहीं पर देंगे मार गिराई हे मक्कार जन्म का माहिल मामा ब्रम्हा का के लाए मिली खबर ही जब मोहवे में माहिल वहां भी पहुचा जाए चोहानों में यही नियम है दूला मामा के संग्याई ब्रम्हा जाए साथ हमारे फिर पीछे बरात से बजाए बड़ा बिस्वास रहा मल्हना को ब्रम्हा संग्य में दिया पठाई पता लगा है जब मल्हे को मल्हे चाल भाप गई आए तुरंत बुलाया है सुल्खे को जरा भी देर लगाई नाए पूरा यकीन रहा ब्रम्हा को मामा माहिल परवत लाए सुल्खे पहुचे गए पीछे से सिरसे के फाटक तक जाए अब आगे की कथा सभी को अंगले भाग में कहूं सुनाए लिखी कहानी है विकास ने संजो बगेल रही सुनाए संजो बगेल ने गादी आयाला